हेलो फ्रेंज वेलो वैञेकर कोना यूटिफ चैनल फ्रेंज आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप अपने चेहरे को किसे चमका सकते हैंilly किस तरीक से यूट्वार deciding two सब्सक्राइन Old चोटे सी रुक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो मेरी वीडियो को जरुड लाइक कर दिजो और साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिजिए तो स्टार्ट करते हैं तो आप यहां पर एक ले लीजिए फर्स इंग रिडिन हम यहां पर एड़ कर बनाती है छेहरे से डाने मोहास से दिट सकिन सेल्स को रिमूफ करते हैं साथी चेहरे पे नए निखाल लाती है गलो लाती है और यह चेहरे ब्लीचिंग का भी काम करती है तो अम यहां पे एड़ कर देंगे कफी दूसरी चीज हम यहां पे एट करेंगे बेसन यानि की ग्रामफलॉर बेसन तो फ्रेंस आपको पता ही है कि यह कितना अच्छा होता है सालों से इसका यूस किया आते जा रहा है क्योंकि यह चेहरे से काले पन को दूर करने में बहुत अच्छा होता है साथ ही चेहरे से दाने, मुहा से pigmentation को, pimples को दूर करने में भी बहुत helpful होता है तो दो चमच के बराबर हम यहाँ पे, एक से दो चमच हम यहाँ पे बैसा नेट कर देंगे तीसरी चीज़ हम यहाँ पे एड़ करेंगे, शुगर पावडर यानि की, पिसी हुई चीनी आप यहाँ पे चीनी बूरे का भी यूज़ कर सकते है चीनी फ्रेंस चेहरे को मौश्राइस करती है चेहरे को ग्लोइंग बनाती है साथी चेहरे से यह दाने मुहासो को भी दूर करती है अब हम यहाँ पे एड़ करेंगे एक चमच चंदन पावडर या आपको किसी भी स्टोर पे या दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा चंदन पावडर फ्रेंस बहुत अच्छा होता है चेहरे के लिए कित्ती बार हमने इसका अपने चेहरे पे यूज़ भी किया है और यह चेहरे को ग्लोइंग बना देता है लंबे समय तक चेहरे पे निखार रखता है और चेहरे को यह जवान दिखाता है साथ ही चेहरे से फाइन लाइन से एकने की प्रॉब्लम को भी दूर करने में बहुत हैल्प करता है लास्ट इंग्रीडियन हम यहाँ पे एड़ करेंगे प्रॉब्लम क्यान की कच्चा दूद इसको मिक्स करने के लिए कच्चा दूद फ्रेंस चेहरे को दूद जैसा गौरब नाता है यह चेहरे से डाक स्पोर्ट ब्लेक हैट्स और वाइट हैट्स को दूर करता है तो धीरे धीरे करके आपको यहाँ पे दूद एट करना है और फिर इसको मिक्स करना है अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यह अच्छे से मिक्स हो चुका है यह देखिए और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसी किस तरह करना है अपने चेहरे पर आपको बस इसे लेना है और अपने चेहरे पर अच्छे से इसका अप्लाई करना है कुछ इस तरीके से आप इसको वन वीक के लिए स्टोर करके भी लग सकते हैं फ्रीज में अच्छे से अप्लाई करने के बाद आपको इसे पंदर मिनिट के लिए ड्राय होने के लिए इसको छोड़ देना है और जब इस ड्राय हो जब आप इसको नॉर्मल वोटर से वोश कर लीजिए आप देखेंगे आपको जो चेहरा है वो बहुत ही जादा स्मूथ और शाइनिंग हो चुका है बहुत सॉफ्ट आपको अपना चेहरा लगेगा और केवल तीन से चार बार की इस्तमाल से ही आपकी चेहरे पे से सारी की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी चाहे वो दाने हो मोहासे हो पिग्मेंटेशन हो या फिर कालपन हो यकीन मानिए यह बहुत अच्छा नुसका है इसको आप ट्रैस जरूर करके देखिएगा फ्रेंस इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है यह बिलकुर नेचर है आपकी चेहरे के लिए हंड़ेट परसेंट आपको इसका रिजल्ट मिलेगा बहुत ही यूसफुल है यह रेमिडी और इसको बनाना भी बहुत एजी है आप बहुत एजली बनाकर इसको रेडी कर सकते है तो फ्रेंस आच्छी इस वीडियो बस इतना ही आपको ज़रूर पसंद आई होगी तो जल् यह तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो जले से जाके सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए पास ही बलाइगान पर प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब विडियो अप्लोड करूं तो आपको इसको नोटिफिकेशन मिल जातों फ्रेंज हमें लिए अगली वीडियो में थैंक्स फूर वोचिंग